चलिए हेलो स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम क्या देखेंगे कि कंपनी किस तरीके से बन, company law जो है पूरा, जो company law 2013 है उसको चलाया कैसे जाता है और किस तरीके से काम किया जाता है, वो सारी चीज़ों को देखेंगे। तो ADMINISTRATION OF COMPANY क्या देखेंगे, ADMINISTRATION OF COMPANY. तो भैया जो लॉ और कानून की बात करें ना, तो हमारा वैसे देश देखा जाए तो देश के अंदर दो सरकारें हैं, एक है हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट, एक है हमारा स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है ना। दो सरकारें मिलकर चलाती है देश हमारा। सर सेंट्रल गवर्नमेंट सारा क्यों नहीं संभाल चला लेती? क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं चला पाती, हर जगह पे देखना पॉसिबल नहीं है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि भाई काम काज करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन अपॉइंट किया, that is MCA, minister of corporate affairs of India, MCA that is. और इनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दिया गया कि कंपनी बनने से लेके, यानी जो भी कंपनी बनेगा, यानी कंपनी का मतलब company law, जैसे अब 2013 आ गया, तो जो भी company law बनेगा इस लॉ के अंदर चेंज करना, इस लॉ के अंदर अपडेट करना, क्या क्या, इस लॉ के अंदर चेंज करना या फिर लॉ के अंदर कुछ अपडेट करना या कुछ सेक्शन डिलीट करना, कुछ सेक्शन एडिशन करना, वो सारी जिम्मेदारी दी गई इनको। तो एमसीए का तो काम यही था। अब एमसीए ने क्या देखा, यार हम ये काम तो कर रहे हैं, तो कंपनी सही से जो रजिस्ट्रेशन करवा रही है उसका देखरेख किसको दिया जाए। तो एमसीए ने अपने अंडर में अपॉइंट किया, सर किसको अपने अंडर अपॉइंट किया, रीजनल डायरेक्टर। डायरेक्टर। सर इस रीजनल डायरेक्टर का क्या काम था? क्योंकि एक रीजनल डायरेक्टर नहीं किया। अगर मैं इंडिया की बात करूं अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में वैसे चार पार्ट में, रीजन में बांटा गया है, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, साउथ। तो और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, सीजी या एमसीए जो कानून बना रहा है, वो एक ही है, वो एक ही है पूरे इंडिया में। अब हर जगह जगह कंपनी बना होगा, हर जगह जगह, हर जगह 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 कंपनी बना होगा, बहुत सारे छोटे छोटे राज्य कंपनी बनता ही रहता है। तो भैया बोला हम सबको नहीं देख सकते, हम क्या करते हैं, चार रीजनल डायरेक्टर बना देते हैं, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट में। भाई अब नॉर्थ की बात करें तो नॉर्थ थोड़ा सा नहीं है, बहुत बड़ा है आपका। नॉर्थ में दिल्ली आ गया तो बहुत सारा एरिया आ जाता है। तो रीजनल डायरेक्टर ने बोला भाई साहब मेरे बस की नहीं है इतने सारे लोगों को देखना। तो रीजनल डायरेक्टर को पावर दिया गया कि चलो ठीक है, आप अपने नीचे कोई ऐसा व्यक्ति रख लो जो कि काम करे। तो इसके नीचे रखा गया रजिस्ट्रार, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी, जिसको बोला गया आरओसी। शॉर्ट फॉर्म में इसको क्या बोला गया सर? आरओसी। सर आरओसी का क्या काम है? एक रीजनल डायरेक्टर जो है ना, इसके अंदर बहुत सारे आरओसी रख दिए गए, हर स्टेट वाइज आरओसी। जैसे अगर नॉर्थ की बात करें तो दिल्ली, पंजाब और हरियाणा मान लो, ये अलग अलग स्टेट हो गया, तो दिल्ली में अलग आरओसी है, चंडीगढ़ में अलग आरओसी है, तो इस तरीके से हर स्टेट में अलग आरओसी। तो बोला भैया रीजन में तो नॉर्थ में तो बहुत सारे आ जाते हैं राज्य, तो बोला कि नॉर्थ में मैं तो नहीं संभाल पाऊंगा, तो इन सभी को एक एक आरओसी प्रोवाइड कर दिया गया, यानी रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी। तो इस तरीके से हमारा जो लॉ का काम चलेगा। यानी आप अगर आज कंपनी बनाना चाहते हो, आप जेन्युइनली चाहते हो, आपका नाम क्या है, मान लेते हैं आप मिस्टर राम, और आप चाहते हो कि हम एक कंपनी बना लें, तो कंपनी बनाने के लिए आपको पता है किससे कम्युनिकेट करना पड़ेगा? साहब आपको कम्युनिकेट करना पड़ेगा सीधा इनसे। आप यहां तो जा ही नहीं सकते, आप इनसे कम्युनिकेट करेंगे। फिर ये अगर कोई दिक्कत होगी तो किससे कम्युनिकेट करेंगे, इससे, और ये किसको रिपोर्ट करेंगे, इसको, और ये किसको रिपोर्ट करेंगे, इसको। तो ये चेन बना दिया, इस तरीके से चलेगा। कम्युनिकेशन का इनसे मतलब है कि आपने एप्लीकेशन जमा करना है, फॉर्म भरना है, अपने कंपनी का क्या नाम होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, आपके कंपनी का एड्रेस बदलना है या वही रहेगा, आपके कंपनी में और क्या-क्या चीजें होंगी, इससे मतलब लेना देना ये है, ठीक है। लेकिन एक मजे की बात देखा जाए, दो ऐसे राज्य हैं, एक महाराष्ट्र और एक तमिलनाडु। यहां पे दो आरओसी हैं, यहां पे भी दो आरओसी है महाराष्ट्र में भी, एक गोवा एक महाराष्ट्र, महाराष्ट्र कह रहा हूं, एक और, और यहां चेन्नई और एक यहां कोयम्बतूर, एक और है यहां महाराष्ट्र में ही है शायद। दो आरओसी हैं यहां पे अलग अलग, यानी सिर्फ दो राज्य ऐसे हैं जहां पे दो आरओसी है, बाकी हर स्टेट के अंदर एक आरओसी है, और बहुत छोटा स्टेट हुआ तो वहां एक आरओसी भी नहीं है। आरओसी का क्या मतलब है सर? आरओसी का मतलब है आपको कोई भी काम करवाना है, आपको फॉर्म भरना है, एप्लीकेशन भरना है, आपकी क्या दिक्कत आ गई, आपका फॉर्म क्यों नहीं डिपॉजिट हो रहा, तो किसी ना किसी तो बात करने के लिए अपने आसपास ही जाओगे ना। ऐसा तो नहीं है कि आप दिल्ली में बैठे हो और मुंबई में आरओसी है तो आपको मुंबई जाना पड़ेगा, तो पता चला भैया कश्मीर से भी लोग मुंबई जा रहे हैं एक छोटे से काम के लिए, तो ऐसे तो काम हो ही नहीं पाएगा। तो ये पूरा हमारा प्रोसीजर है, थोड़ा सा ये पॉइंट याद रखना आपको। अब आपको शिकायत करने के लिए भी पहले हमारा हुआ करता था, अगर आपको कोई परेशानी है, किसी ने आपको परेशान किया है, तो आप चले जाइए सीएलबी। लेकिन सीएलबी को अब खत्म कर दिया गया है, इसकी जगह पे ले आया गया दो को, एनसीएलटी और एक एनसीएएलटी, दो हैं। ये छोटे छोटे कोर्ट हैं, इसे ट्राइब्यूनल भी बोला जाता है, इसको ट्राइब्यूनल भी बोला जाता है। तो ये छोटे छोटे क्या है हमारे कोर्ट हैं। अगर कंपनी के अंदर कुछ भी काम हो रहा हो, amalgamation, merger, winding up, तो आपको ये ऑर्डर देंगे, आपको इनको फॉलो करना है, आरओसी के पास नहीं जाना, आपको एनसीएलटी के पास जाना होगा। अब एनसीएलटी ने आपको कोई ऐसा लेटर इशू कर दिया, बोला भैया तुम गलत तरीके से मर्जर कर रहे हो, ये एक फ्रॉड नहीं चलेगा, और जिससे आप यानी आप इस लेटर से एग्री नहीं करते, डिसएग्री करते हो, भैया तुमने गलत बात लिखी, ऐसा तो हम कर ही नहीं रहे, तो आपको कंप्लेन करना होगा। तो कंप्लेन करने के लिए आप जाओगे एनसीएलटी, अपीलेट लॉ ट्रिब्यूनल, इनके पास शिकायत करोगे, फिर ये इनको भी बुलाएंगे और आपको भी बुलाएंगे, दोनों की बातों को सुनेंगे और जो फैसला होगा ये सुनाया जाएगा। अगर आप इनसे भी सहमत नहीं हो तो फिर आप फिर कोर्ट की तरफ मूव करोगे, स्टेट कोर्ट हो गया, फिर हाई कोर्ट हो गया, फिर सुप्रीम, जो ऐसे भी कोर्ट है उस हिसाब से हमारा चलेगा। तो ये पूरा का पूरा हमारा प्रोसीजर था किसका सर? एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क। किसका एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क? हमारा कंपनी का।